Question number 27, prove that √3 is an irrational number. हमें प्रूव करना है कि √3 जो है एक इरेशनल नंबर है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आपको जब का भी आप सैंपल पेपर उठा लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा लीजिए, हमेशा एक क्वेश्चन आपको देखने को देखने को ही मिलेगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका हर एक कॉन्सेप्ट समझिए, क्योंकि यहाँ पे, अ, जो √3 है वहाँ के प्लेस पे √5 कर सकता है, और कुछ नहीं करेगा रूट सेवन कर देगा, रूट इलेवन कर देगा, है ना, इस टाइप से कर सकता है, लेकिन नंबर चेंज कर सकता है, कॉन्सेप्ट सेम रहेगा। तो इसके कॉन्सेप्ट को समझिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और हमारे प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे इससे पहले का जितने भी वीडियो बनाए गए हैं सारा वीडियो वहाँ पे अपलोड करके मैंने रख दिया है, तो वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं, आपका हर एक कॉन्सेप्ट वहाँ पे में भी क्लियर हो जाएगा। इतना, अ, मेरे को मेरे ऊपर थोड़ा विश्वास है यार। क्वेश्चन नंबर 27, चलिए देखते हैं। प्रूव करना है हमें कि √3 जो है एक इरेशनल नंबर है। हम क्या करेंगे, इसका जस्ट अपोजिट को लेट करेंगे। हम लोग लेट करेंगे, let √3 be an rational, sorry √3 be a rational number. आप बोलोगे सर ऐसे कैसे हो सकता है, √3 तो इरेशनल हमें प्रूव करना है, तो आप इसको रेशनल कैसे ले सकते हो? तो हाँ बिल्कुल, मैं कुछ नहीं करूँगा, अभी मैं लेट कर रहा हूँ कि रूट, √3 जो है रेशनल नंबर है। आगे चलकर मैं अपने ही बातों को गलत बोल दूंगा कि नहीं जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था वो गलत बोला था, तो आप तो बोलोगे ना हाँ इरेशनल नहीं इरेशनल है। तो चलिए प्रूव करते हैं कैसे होगा। तो हमने क्या किया, √3 इक्वल्स टू हमने ले लिया ए बाई बी, या ए बाई बी ना लेकर मैं पी बाई क्यू ले लेता हूँ, ज़्यादा रिलेटिव लगता है ना, फ्रैक्शन पी बाई क्यू। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होना चाहिए, Q is not equals to zero, Q zero के इक्वल नहीं होना चाहिए। उसके साथ साथ Q जो होता है P और Q जो होना चाहिए, P और Q जो होना चाहिए आर इंटीजर, P और Q इंटीजर होना चाहिए। उसके साथ साथ को प्राइम होना चाहिए। को प्राइम मैंने आपको बताया है, को प्राइम ऐसा नंबर जिसका एच सी एफ 1 होता है, है ना। चलिए पी क्यू इंटीजर होना चाहिए, उसके साथ को प्राइम होना चाहिए, यानी 1 के अलावा उसके पास और कोई फैक्टर नहीं होना चाहिए। हाँ, अब हम क्या करेंगे, हम लोग करते हैं इसका क्रॉस मल्टीप्लाई। तो √3 इंटू क्यू मल्टीप्लाई हो गया equals to P, squaring both side करेंगे, squaring both side, both side हम लोग क्या कर रहे हैं, स्क्वायरिंग कर रहे हैं। बोथ साइड स्क्वायरिंग करने के बाद हमें क्या मिलेगा, three Q square equals to P square, three Q square equals to P square, और क्यू स्क्वायर इक्वल्स टू कितना आएगा, P square by three, Q square equals to three square by P. यहाँ पे लिखेंगे सिंस पी स्क्वायर जो है वो 3 से डिविजिबल है, हम लोग क्या लिखेंगे, since P square is divisible, divisible सारा इधर उधर हो सकता है यार स्पेलिंग मिस्टेक, आप देख लो, divisible by 3, since p square is divisible by 3, since p square जो है डिविजिबल है किससे, 3 से, देयरफॉर हम लोग बोल सकते हैं p is also divisible by 3, p is also divisible by 3, है ना। P, अ, p भी क्या होगा, डिविजिबल होगा 3 से। कहने का मतलब क्या हुआ, p स्क्वायर, यानी सपोज हम लोग हम लोग बात कर रहे हैं 6 का स्क्वायर है और डिविजिबल है 3 से, यानी 36 है और डिविजिबल है 3 से, तो क्या 6 डिविजिबल नहीं होगा 3 से? बिल्कुल होगा, है ना। अगर 36, अगर इसी को मैं 6 का स्क्वायर यानी 36 बाई 3 लिखूँ तो 12 टाइम्स में कैंसिल हो जाता है। उसी टाइप से अगर 6 को भी अगर हम लोग 3 से डिवाइड दें तो क्या 2 टाइम्स में कैंसिल नहीं हो जाएगा? यानी अगर 6 स्क्वायर 3 से डिविजिबल है तो 6 भी 3 से डिविजिबल होगा। उसी टाइप से अगर पी स्क्वायर डिविजिबल है 3 से तो पी भी डिविजिबल होगा 3 से। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, मैं ऊपर से इसका रफ कर रहा हूँ। ओके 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 ओके, समझ में आ रहा है ना बच्चों, समझ में आ रहा है ना? चलिए आगे चलते हैं। अब क्या है, p is also divisible by 3, तो हम लोग बोल सकते हैं p क्योंकि 3 से डिविजिबल है, यानी p कोई ना कोई कहीं ना कहीं 3 का फैक्टर होगा। P जो होगा कहीं ना कहीं 3 का फैक्टर होगा। जस्ट c क्या है, c is a constant, कोई भी कांस्टेंट नंबर है, 1 है, 2 है, 3 है, कोई भी होगा, लेकिन p जो है डिविजिबल है 3 से, तो p कोई 3 का ही एक मल्टीपल होगा, है ना। Again squaring both side, p squaring both side. अभी हमने निकाला था 3 q square equals to p square, यही तो निकाला था, 3 Q square equals to P square. चलिए यहाँ स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो P square equals to 3 that is 9 और सी का स्क्वायर सी स्क्वायर। पी स्क्वायर के प्लेस में हम लोग लिख सकते हैं क्या, 3 Q square equals to 9 C square, है ना, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। आइए इसको रफ करते हैं। अब इसका कोई काम नहीं है, 3 टाइम्स में 1 टाइम्स में, यानी क्यू स्क्वायर इक्वल्स टू कितना आया, 3 सी स्क्वायर, या फिर सी स्क्वायर मल्टीप्लाई में इधर आया तो डिवाइड में C square equals to Q square by 3। Again हम लोग बोल सकते हैं क्या, since Q square is divisible by 3, अगर क्यू स्क्वायर भी डिविजिबल है 3 से तो हम लोग बोल सकते हैं therefore Q is also divisible by 3, Q is also divisible by 3। Q तो आल्सो डिविजिबल होगा 3 से, अगर क्यू स्क्वायर डिविजिबल है 3 से तो क्यू भी तो डिविजिबल होगा 3 से, है ना। जैसे इससे पहले अगर पी स्क्वायर डिविजिबल था 3 से तो यहाँ पे हम लोग ने क्या क्या बोला था कि पी भी जो है वो भी डिविजिबल होगा 3 से। उसी टाइप से अगर क्यू स्क्वायर 3 से डिविजिबल है तो हम लोग बोल सकते हैं कि क्यू भी जो होगा वो डिविजिबल होगा 3 से। तो यहाँ पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, चलिए उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। हमने क्या देखा कि three divides three divides P and Q also. क्या हुआ कि थ्री जो है पी और क्यू दोनों को डिवाइड कर रहा है। Therefore three is a factor of factor of P and Q, है ना। थ्री अगर डिवाइड कर रहा है पी और क्यू को तो हम लोग बोल सकते हैं कि थ्री जो है एक फैक्टर होगा पी और क्यू का। और अगर थ्री एक फैक्टर है पी और क्यू का तो स्टार्टिंग कीजिए याद में, स्टार्टिंग वाला याद कीजिए। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि पी और क्यू को प्राइम नंबर यानी वन के अलावा और कोई उसका फैक्टर नहीं हो सकता क्योंकि वो रैशनल नंबर था। लेकिन यहाँ तो हमें थ्री देखने को फैक्टर मिल रहा है क्यों पी का भी फैक्टर है क्यू का भी फैक्टर है, तो हम लोग यहाँ बोल सकते हैं hence hence this is contradiction, hence this is contradiction. यानी हमने जो बोला था वो गलत बोला था स्टार्टिंग में। तो हम लोग बोल सकते हैं क्या है कि root three is an irrational number. समझ में आया? समझ में आया? समझ में आया बच्चों? समझ में आया? नहीं आया? आया ना? इस टाइप से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे रूट फाइव हो, रूट सेवन हो, रूट इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन, कुछ भी हो, आप इसी टाइप से कॉन्सेप्ट को लगाएंगे। तो देखते रहिए वीडियो। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए बहुत जल्द साइंस का भी मैं अपलोड करने जा रहा हूँ, तो हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए thank you, thank you so much for watching this video.